नमस्कार, तो आज हम थोड़ा अलग तरह का डिस्कशन करने वाले हैं। जैसे कि आपने सुना है हाल ही में AIFF is likely to host a tournament in Gujarat, मतलब इच्छा एक फोर नेशन टूर्नामेंट इस टाइप का आपने कुछ खबरें सुनी होगी। उसी के ऊपर हम थोड़ा डिस्कशन करते हैं कि ऐसा कौन सा टूर्नामेंट हो सकता है भारत में जिसमें भी चार या चार से भी ज्यादा अच्छी कंट्रीज आएगी, एक अच्छा प्लेटफॉर्म मिल सकता है जहां पे हमारे टैलेंट को भी अच्छा एक्सपोजर मिल सकता है और वर्ल्ड वाइड जो है हमारे प्लेयर्स को, हमारे गेम प्ले को देखा जा सकता है, अप्रिसिएट भी किया जा सकता है। तो उसी के ऊपर हम बात करते हैं। तो आपने कुछ टाइम पहले टूर्नामेंट देखा था ब्रिक्स कप। तो ब्रिक्स जो था पहले पांच कंट्रीज का था, अब तो उसमें ज्यादा कंट्रीज आ चुकी है। तो अभी आप बोलेंगे कि अब उसमें पांच से ज्यादा कंट्रीज आ गई है, लेकिन यहाँ तो चार कंट्रीज वाली इच्छा जताई गई कि चार कंट्री जो आएगी और वो खेलेगी, ऐसे टूर्नामेंट होना चाहिए। तो यहाँ पर अब देखिए, यहाँ पर हम प्रोबेबिलिटी लगाते हैं कि किस तरह का टूर्नामेंट हो सकता है जिससे indianfootball जो है वो कितना अच्छा ग्रो कर सकता है और कैसा एक बहुत ही शानदार जैसे वर्ल्ड कप के जैसा एक्सपोजर मिल सकता है हमारी टीम्स को। इसलिए मैं इसके ऊपर थोड़ी सी चर्चा करना चाहता हूं, क्योंकि अभी हमारे ये हाथ में है, क्योंकि ऑल india football फेडरेशन जो है ये बिल्कुल थोड़ा सा प्रस्ताव तो रख सकता है, हालांकि इसमें सारी जो ब्रिक्स नेशन है उनको हामी भरना पड़ेगा और उनके football फेडरेशन को भी हामी भरना पड़ेगा, तो ये टूर्नामेंट पॉसिबल हो पाएगा। लेकिन फिर भी अगर इसके ऊपर ऑल india football फेडरेशन थोड़ा सोचे तो एक इतना शानदार टूर्नामेंट हमको देखने को और हमारे प्लेयर्स को खेलने को मिल सकता है कि वर्ल्ड कप एक मतलब एक अपना प्राइवेट वर्ल्ड कप कह लूंगा मैं तो उसको, because BRICS में ऐसी कंट्रीज है। तो उसी के ऊपर हम थोड़ा डिस्कशन करते हैं। तो आपने लास्ट टाइम जो ब्रिक्स कप है वो देखा था 2016 और 18 में हुआ था, जिसमें 16 में हमने खेला था और उस टाइम कोमल थटल ने जो है वो गोल मारा था ब्राजील के अगेंस्ट, और उस टूर्नामेंट में विनीसियस जूनियर भी खेले थे जो अभी रियल मैड्रिड के एकदम सुपरस्टार बन चुके हैं, और टॉप स्कोरर भी थे विनीसियस जूनियर उस टूर्नामेंट में। और सबसे बड़ी बात उस टूर्नामेंट में क्या थी कि भारतीय football प्लेयर्स जो थे उनको एक ऐसा प्लेटफॉर्म मिला था जिसमें ब्राजील जैसी टीम्स के अगेंस्ट खेल पा रहे थे। और आपने देखा कोमल थटल ने स्कोर किया था, तो कोमल थटल का नाम जो है इतना हाइप पकड़ा था, तो आप उससे अंदाजा लगा सकते कि अगर ब्रिक्स कप को वापस लाया जाए, लेकिन थोड़े अलग अंदाज में, पिछले बार वो अंडर 17 था, कुछ अलग अंदाज में अगर वापस लाया जाए तो ये टूर्नामेंट भारतीय football के लिए इतना बड़ा एक्सपोजर का प्लेटफॉर्म बन जाएगा ना कि हम जो एक वो सोचते हैं ना कि यार हमारी अच्छी कंट्रीज के अगेंस्ट मैच होना चाहिए, उसकी तो आप सोचोगे भी नहीं, इतना अच्छा प्लेटफॉर्म हमको मिल जाएगा, मतलब पूरी टॉप कंट्रीज के अगेंस्ट हमको खेलने मिल जाएगा। और ये पॉसिबल भी है, इसलिए उसके ऊपर हम चर्चा कर रहे हैं क्योंकि ये पॉसिबल है, इसके ऊपर बात की जा सकती है। ऑल india football फेडरेशन जो है, अदर जो ब्रिक्स नेशन के जो football फेडरेशन है उनके साथ अगर कनेक्ट करके थोड़ी सी इसके ऊपर बात करें तो मे बी, क्योंकि हमारे पीएम साहब तो किसी चीज में आजकल रुकते नहीं है, तो एक हो सकता है। तो अभी आप सोचेंगे कि अभी ब्रिक्स के कितना बड़ा, तो अभी ब्रिक्स जो है उसमें 10 कंट्रीज आ चुकी है। अभी जो 10 मेंबर्स है वह Brazil, Russia, India, China, South Africa, Egypt, Ethiopia, Iran, Saudi Arabia और यूनाइटेड अरब एमिरेट्स। तो ये 10 कंट्रीज है अभी फिलहाल में ब्रिक्स में। अब सबसे इंटरेस्टिंग बात है कि सारी कंट्रीज football प्लेइंग कंट्रीज है, सारी कंट्रीज में football है, और कुछ में तो इतना ज्यादा है कि आपको पता है ब्राजील, ईरान, यहाँ तो बहुत ज़्यादा football है। तो अब सोचिए ये कंट्रीज इसमें india टूर्नामेंट खेल रही हो, क्या मजा आएगा। अब आप यहाँ सोचेंगे कि इंटरनेशनल जो इनकी मेन टीम्स है वो तो एग्री नहीं करेगी, हाँ पॉसिबिलिटीज है कि एग्री ना करें, तो हम इंटरनेशनल जो सीनियर लेवल होता है उसको हटा देते हैं, क्योंकि वो fifa विंडो के हिसाब से भी चलना पड़ेगा, कंट्रीज ज्यादा है तो मैच होने में थोड़ा सा दिक्कत होगी, टूर्नामेंट लंबा हो जाएगा। अब यहाँ पर आपके पास बहुत अच्छा ऑप्शन क्या है, आप अंडर सेवनटीन पे ही मत जाओ क्योंकि लोग उतना इंटरेस्ट से देखते नहीं है। अगर आप मिनिमम अंडर ट्वेंटी और मैक्सिमम में अंडर ट्वेंटी थ्री टूर्नामेंट्स को कर दें तो ब्राजील वगैरह इन कंट्रीज को भी बहुत ज्यादा दिक्कत नहीं होगी खेलने में, और किसी भी कंट्री को नहीं होगी, क्योंकि एक तो fifa विंडो के अलावा भी कभी भी खेल सकते हैं, एक अच्छी बात। और मान लीजिए अंडर ट्वेंटी थ्री नहीं कर सकते क्योंकि काफी प्लेयर्स जो है वो सीनियर में खेलते हैं लीग में, तो प्लेयर्स रिलीज नहीं हो पाएंगे, तो आप अंडर ट्वेंटी कर सकते हो, उसमें आपको काफी प्लेयर्स जो है मिल जाएंगे, अवेलेबल रहेंगे। तो अंडर ट्वेंटी को देखने में भी इंटरेस्ट आएगा, because आप देखते हैं जब भी आप india अंडर ट्वेंटी के मैचेस होते हैं आप बड़े इंटरेस्ट से देखते हैं। अंडर ट्वेंटी वर्ल्ड कप की बात करें उसको भी लोग इंटरेस्ट से देखते हैं, लेकिन ज़्यादा यूथ कर देते हैं तो उसमें भी लोग इंटरेस्ट नहीं लेते। और अंडर ट्वेंटी थ्री में अगर मेन अच्छे प्लेयर्स नहीं खेलेंगे तो भी लोग जो है उनको मजा नहीं आएगा। तो इसलिए अंडर ट्वेंटी तक का ठीक है, और पॉसिबिलिटीज अगर हो सकता है अंडर ट्वेंटी थ्री तो उस पर भी जा सकते हैं, क्योंकि उसमें फिर ज़्यादा रोमांच आएगा, इन्वॉल्वमेंट जो है वो और तगड़ा आएगा। और देखिए इस टूर्नामेंट को मैं समझता हूं कि एक्सपोजर के लिए सबसे बेस्ट हो जाएगा। आप खुद सोचिए जो दस कंट्रीज हैं इनमें अगर आप सबसे लोएस्ट रैंक कंट्री बोलेंगे तो इथोपिया है, बाकी तो हर कंट्री india के ऊपर ही है, ठीक है। तो india के लिए तो पूरा टूर्नामेंट ही टफ रहेगा। तो ऐसी तो हम डिमांड करते हैं ना कि ऐसे टफ कंट्रीज के अगेंस्ट हमको खेलने मिले, तो ये टूर्नामेंट वो मौका दे सकता है। हर साल या हर दो साल में एक बार ब्रिक्स कप जो है वो कराया जा सकता है, हर साल भी कराया जा सकता है, हर दो साल में भी कराया जा सकता है, क्योंकि इसमें अगर सीनियर को नहीं खिलाएंगे तो कोई दिक्कत ही नहीं है ना। और देखिए टूर्नामेंट एक टाइप से बहुत अच्छा हमारे लिए साबित हो सकता है। अब देखिए हमारे जो काफी अंडर ट्वेंटी थ्री का या अंडर ट्वेंटी का है उनको गेम टाइम नहीं मिलता इंटरनेशनल लेवल का, और हमारे aiff तो इनके मैचेस ही नहीं करवाता ना फ्रेंडली करवाता। अगर आप सऊदी की बात करें, अदर जो एशिया में जो अंडर ट्वेंटी थ्री की टीम्स है या अंडर ट्वेंटी की बात करें, ये तो फ्रेंडली मैचेस भी खेलते रहते हैं, लेकिन हमारी तो खेलती नहीं है। तो इस टाइप का टूर्नामेंट एटलीस्ट एक ऐसा टूर्नामेंट तो देगा इन, है ना, यूथ टीम्स को, जहां पे वो अपना उसके लिए मेहनत करेंगे साल भर कि ये एक टूर्नामेंट है जहां से उनको एक, क्योंकि देखिए इस टूर्नामेंट से स्काउटिंग भी की जा सकती है, क्योंकि जब आप ब्राजील के अगेंस्ट खेल रहे हो, आप स्कोर कर रहे हो, तो कितने स्काउट्स आपके ऊपर नजर रखेंगे। आप ईरान के अगेंस्ट गोल मार रहे हो, आप रसिया के अगेंस्ट गोल मार रहे हो, तो ये चीज है ना कि एक ऐसा प्लेटफॉर्म हमको मिल जाएगा जहां से काफी पॉसिबिलिटीज जो है वो अपॉर्चुनिटीज जो है वो हमारे प्लेयर्स के लिए आएगी। तो इसलिए टूर्नामेंट होना चाहिए। तो ये टूर्नामेंट हमारे indianfootball के लिए ही नहीं बल्कि जो अदर ब्रिक्स नेशन है उनके लिए भी काफी अच्छा हो सकता है, क्योंकि इन कंट्रीज जो अदर कंट्रीज हैं इनमें भी टैलेंट है और उनको भी ऐसे बड़े प्लेटफॉर्म एकदम साल में कभी कभार ही मिल पाते हैं। तो हम अगर चाहें, ब्रिक्स ग्रुप जो है चाहें तो एक बहुत ही अच्छा ऐसा टूर्नामेंट स्टार्ट कर सकता है जिसमें प्लेयर्स के लिए या इन कंट्रीज के लिए भी काफी अपॉर्चुनिटीज खुलेगी और आपस में जो संबंध भी कंट्री के वो भी और अच्छे हो जाएंगे। तो काफी चीजें अच्छी बेहतर की जा सकती है। अगर ऑल इंडिया football फेडरेशन और बाकी अदर फेडरेशन जो है अगर इसके ऊपर डिस्कशन करें, इस बात को पॉलिटिकल ना लीडर्स के साथ भी डिस्कस करें, जो कल्याण चौबे बिल्कुल कर सकते हैं बिकॉज सेम पार्टी से बिलोंग करते हैं। तो स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री में अगर इस बात का जिक्र करें, एक टूर्नामेंट फिर से लेकर आए ब्रिक्स, और सीनियर के लिए तो मुश्किल है थोड़ा, लेकिन अंडर 23 और अंडर 20 के लिए तो बिल्कुल किया जा सकता है मेरे हिसाब से तो, और ऐसा होना चाहिए। तो ये इंटरेस्ट भी एक जगह आएगा, जैसे दसों कंट्री में हर बार जो है अलग अलग कंट्री में होस्ट किया जाएगा। जब india में आएगा तो आप सोचिए ब्राजील को देखने कौन नहीं जाएगा, चाइना से होगा तो एक राइवलरी वाला मैच होगा, ईरान के अगेंस्ट होगा तो कौन नहीं जाएगा देखने, तो ऑडियंस भी है मिलेगी इस टूर्नामेंट को। अगर लेकिन वही कि थोड़ा सीनियर लेवल का है ना, थोड़ा बड़े यूथ अंडर 23 अंडर 20 करना पड़ेगा तो थोड़ी अच्छी ऑडियंस मिल पाएगी। जैसे अंडर 20 सैफ कप के टाइम आपने देखा तो उड़ीसा में पूरा स्टेडियम ऐसा भरा हुआ था, तो ऑडियंस भी आएगी, बस वही है कि थोड़ा सोचना पड़ेगा। तो आप ऐसे टूर्नामेंट के लिए क्या कहते हैं? क्योंकि देखिए ये सीनियर के हिसाब से नहीं है, जो aiff ऐसा अगर सोच रहा होगा कि गुजरात में हमको फोर नेशन एक टूर्नामेंट करना है तो उस हिसाब से तो नहीं है, लेकिन हाँ ये थोड़ा सा उससे आइडियली है। तो फिलहाल ये टूर्नामेंट यूथ के लिए किया जा सकता है। हालांकि आपके दिमाग में आएगा कि गर्ल्स के लिए भी किया जा सकता है, लेकिन आपको पता है कि गर्ल्स football में अभी वो उतनी पॉपुलैरिटी है नहीं indianfootball के हिसाब से तो, और वो गेम प्ले का भी उतना खास आपको मजा आएगा नहीं। तो इसलिए यूथ लेवल पे अगर सोचे अंडर 20 अंडर 23 तो बेस्ट रहेगा। तो आपको क्या लगता है कि क्या ब्रिक्स टूर्नामेंट वापस आना चाहिए? और जब पिछले बार आपने ब्रिक्स टूर्नामेंट देखा था उसमें आपने क्या चीजें महसूस करी थी? क्या आपको लगा था कि एक्सपोजर के लिए ये एक बहुत ही अच्छा टूर्नामेंट हो सकता है हमारे प्लेयर्स के लिए? जो भी आपकी राय हो सकती है, जो सजेशंस हो सकती है इस टूर्नामेंट के रिगार्डिंग, या अदर भी आपको कुछ लगता है कि कुछ अलग तरीके से यूथ प्लेयर्स के लिए या जो चार नेशन वाला टूर्नामेंट की बात आई है उसके लिए क्या आपकी सजेशंस हो सकती है, किस तरह से हम एक टूर्नामेंट जो है जिससे एक अच्छा प्लेटफॉर्म मिले, हमारे प्लेयर्स को एक गेम टाइम मिले और इंटरनेशनल एक्सपोजर मिल पाए, ऐसा आपके दिमाग में अगर कुछ थॉट्स हो तो आप जरूर कमेंट में लिख के बताइएगा। और इसी तरह आप indianfootball को सपोर्ट करते रहिए। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।